जब कोविड पैंडमिक ने वर्ल्ड को हिट किया था तब दुनिया एकदम थम सी गई थी। काफ़ी सारे लोग उससे अफेक्ट हुए थे, काफ़ी सारे इंडस्ट्रीज उससे सफ़र कर रही थी, काफ़ी सारी नई ऐसी चीज़ें देखने को मिली जो कि शायद लोगों ने पहले कभी नहीं देखी होंगी। सबसे ज़्यादा जिस चीज़ ने उस वक्त सफ़र किया वो था हमारा एजुकेशनल सिस्टम। जी हाँ, एजुकेशनल सिस्टम हमारा एकदम थम सा गया था, लेकिन एजुकेशन को कभी भी रुकना नहीं चाहिए क्योंकि उसी की वजह से हम आगे बढ़ पाते हैं। सो, उसी टाइम पर ऑनलाइन एजुकेशन आया और उसने हमारे लिए एक रामबाण का काम किया। उसकी वजह से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने अपने घर के कंफर्ट लेवल पर सेफली पढ़ाई हासिल करी। तो वो जो ऑप्शन था ऑनलाइन एजुकेशन का काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ ड्यूरिंग दैट पैंडमिक। काफ़ी सारे ऐसे इंस्टीट्यूट थे जो पहले ऑफलाइन क्लास देते थे, उन्होंने खुद को ट्रांजिशन किया इनटू online classes. काफ़ी सारे एग्जिस्टिंग स्टार्टअप्स ने खुद को रिवैम्प किया, काफ़ी सारे नए स्टार्टअप्स भी आए इस बीच में इन ऑनलाइन एजुकेशन। ओके, क्योंकि उस वक्त हमारे पास सिर्फ ऑनलाइन एजुकेशन का ही सहारा था, लेकिन जब से चीज़ें नॉर्मल होना शुरू हुई हैं स्टूडेंट्स को काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन है कि क्या हम अभी भी ऑनलाइन एजुकेशन को ही कंटिन्यू करें या फिर offline classes की तरफ बढ़ें। क्योंकि online classes and offline classes दोनों के ही एडवांटेजेस भी हैं एंड डिसएडवांटेजेस भी हैं, तो किसकी तरफ हमें जाना चाहिए, which is the better option, है ना? Hello everyone, welcome back to my YouTube channel और मैं हूं CA Azfar khan. सो गाइस, मैं आ चुकी हूँ फिर से एक तड़कती भड़कती वीडियो के साथ आप सभी की डिमांड पर। So in today's video I am going to share with you some of the factors on the basis of which you can decide that आपके लिए online classes better रहने वाली हैं या फिर offline classes better रहने वाली हैं, क्योंकि ये कंफ्यूजन I know काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के दिमाग में है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लीजिए for more such informative videos. Also आप इसको शेयर भी कर सकते हैं। सो चलिए with this let's get started. Now there are a lot of factors on the basis of which you can decide कि आपके लिए online classes better रहने वाली हैं या फिर offline classes. So the first factor is about flexibility. तो जहाँ पर भी फ्लेक्सिबिलिटी की बात आती है डेफिनेटली online classes को एक थम्स अप जाता है, क्योंकि यहाँ पर आप क्लासेस कभी भी किसी भी टाइम देख सकते हैं। इन केस आपकी कोई भी क्लास मिस हो जाती है आप उसकी रिकॉर्डिंग को भी देख सकते हैं, ये ऑप्शन आपके पास रहता है। काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट आपको अनलिमिटेड व्यूज़ प्रोवाइड करते हैं कि अनलिमिटेड टाइम आप किसी भी क्लास की रिकॉर्डिंग को देख सकते हैं। कुछ इंस्टीट्यूट आपको limited number of views provide करते हैं, बट बेसिकली आपको रिकॉर्डिंग देखने का ऑप्शन मिलता है। वहीं ये चीज़ आपको ऑफलाइन या फिर फेस टू फेस क्लास में देखने को नहीं मिलती है। तो यहाँ पर डेफिनेटली फ्लेक्सिबिलिटी के मामले में online classes is a big thumbs up from my side. Now the second factor is about cost, जो कि बहुत सारे लोगों के लिए बहुत ही बड़ा फैक्टर माने जाते हैं। Online education is affordable and less expensive. क्यों online classes हमारी जो होती हैं वो अफोर्डेबल होती हैं? क्योंकि online classes के मामले में ना इंस्टीट्यूट्स की बहुत ज़्यादा कॉस्ट कटिंग होती है। फॉर एग्जांपल रेंट का खर्चा, मेंटेनेंस का खर्चा, स्टाफ का खर्चा, इलेक्ट्रिसिटी, बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं, वो बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं online classes के केस में। इसलिए वो आपको भी कम रेट में एजुकेशन प्रोवाइड करा पाते हैं। वहीं सेम चीज़ ऑफलाइन में आपको नहीं मिलेगी, उनका हर तरीके का खर्चा बढ़ जाता है, इसलिए वहाँ पर वो आपको एजुकेशन देते हैं एट अ हायर प्राइस, है ना। तो कॉस्टिंग के मामले में definitely online classes are again winning in this case also. But the next factor is about time, time saving. जी हाँ, तो यहाँ पर अगेन online classes को ही थम्स अप जाता है। क्यों? क्योंकि जब आप online class लेते हैं तो आपका काफ़ी ज़्यादा ट्रैवलिंग का टाइम बचता है, आपका रेडी होने का टाइम भी बचता है, तो कंपैरेटिवली आपका यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टाइम सेव होता है अगर आप online classes की तरफ जाते हैं। वहीं ऑफलाइन क्लास की तरफ जाएंगे आपको ट्रैवलिंग का भी टाइम देना पड़ेगा, आपको रेडी होकर ऑब्वियसली आप ऐसे ही उठकर तो नहीं जा सकते क्लासेस के लिए, आपको प्रॉपर रेडी होना पड़ेगा, है ना, उसमें भी आपका काफ़ी ज़्यादा टाइम जाता है। देन डेफिनेटली online class के केस में आपका बहुत ज़्यादा टाइम सेव होता है ना। अभी तक जितने मैंने factors बताए हैं आपको लग रहा होगा कि मैं online classes के फेवर में हूँ, बट नहीं, बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जिसको जानना ज़रूरी है before deciding that which is going to be the better option for you. And next factor में offline classes are winning. Why? Because the next factor is about communication and interaction. So online classes के केस में कोई फेस टू फेस इंटरेक्शन नहीं होता, कोई फेस टू फेस कॉन्वर्सेशन नहीं होती, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा लोगों को लोनली फील होता है, वो अकेला महसूस करते हैं। There is a feeling of isolation in online classes, जिसकी वजह से उनकी पर्सनल ग्रोथ भी काफ़ी ज़्यादा सफ़र करती है, है ना। वहीं अगर मैं offline classes की बात करूँ, वहाँ पर एक्टिवली कन्वर्सेशन होती है, एक्टिव कम्युनिकेशन होती है, जिसकी वजह से उनके मेंटल एंड फिजिकल डेवलपमेंट में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो यहाँ पर offline classes are going to be really a game changer for you. अगर आपके लिए कम्युनिकेशन एंड इंटरेक्शन होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सो offline classes आपके लिए बहुत ही बढ़िया काम करने वाली हैं। Now commitment. So online classes के केस में ये देखा गया है कि students are more distracted and less committed. Yes, क्यों? क्योंकि उनको देखने वाला कोई नहीं है, वो अपने हिसाब से पढ़ाई कर रहे होते हैं। वहीं अगर मैं बात करूँ offline classes के केस में, देन वहाँ पर students are more committed and more focused as well, because उनको पता है कि टीचर उनके सामने है, उनको पढ़ा रहा है, तो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि वो अपनी पढ़ाई में एक्टिवली पार्टिसिपेट करें। सो कमिटमेंट के मामले में भी offline classes को ही थम्स अप जाता है। Now the next factor is about dependency on technology. यहाँ पर there is no doubt the online classes are fully dependent on technology. अगर आप कोई भी online class लेना चाहते हैं देन आपके पास एक डिवाइस होना चाहिए। It could be a smartphone, it could be a laptop और it could be an iPad as well. उसके साथ साथ आपके पास एक स्टेबल इंटरनेट कनेक्शन भी होना चाहिए। अगर आप किसी ऐसे एरिया में रहते हैं जहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन की प्रॉब्लम है, नेटवर्क इशू चलता रहता है, देन आई थिंक आपको online class लेने के टाइम पर बहुत ज़्यादा दिक्कत आने वाली है। वहीं अगर मैं ऑफलाइन की बात करूँ, मैं ये नहीं बोलूँगी कि वो बिल्कुल भी टेक्नोलॉजी पे डिपेंडेंट नहीं होते, नहीं होते हैं, बट पार्शियल डिपेंडेंट होते हैं, बट स्टिल आपका काम चल जाता है। इवन अगर आपके पास कोई स्मार्टफोन नहीं है फिर भी आपका काम चल जाता है, है ना। तो यहाँ पर अगेन offline classes को एक थम्स अप जाता है। Now the next factor is about accessibility. यहाँ पर online class लेने वालों को बहुत बड़ा फ़ायदा रहता है क्योंकि वो रिमोट एरिया में रहकर भी online classes के थ्रू एजुकेशन हासिल कर सकते हैं, उन्हें अपनी सिटी से बाहर मूव नहीं करना पड़ता है, है ना। वहीं ऑफलाइन एजुकेशन हासिल करने के लिए अगर वो रिमोट एरिया में है और ऐसा एरिया है जहाँ पर प्रॉपर you know classes नहीं है या फिर अच्छी क्लासेस नहीं है, इन that case उनको बाहर किसी सिटी में मूव करना पड़ता है, किसी टाउन में मूव करना पड़ता है जहाँ पर उनको अच्छी एजुकेशन हासिल हो सकती है। लेकिन इस केस में online classes वालों को फ़ायदा रहता है क्योंकि वो अपने घर के कंफर्ट पर रहकर ही क्वालिटी एजुकेशन हासिल कर सकते हैं। वहीं काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स भी होंगे, काफ़ी सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनके पेरेंट्स उनको सिटी से बाहर नहीं भेजना चाहते हैं, उन स्टूडेंट्स के लिए ऑनलाइन एजुकेशन ही काम आने वाली है। Okay, so again in this case also online education is winning. And the next factor is practical knowledge. अगर मैं ऑनलाइन एजुकेशन की बात करूँ देन प्रैक्टिकल नॉलेज थोड़ी सी लिमिटेड हो जाती है क्योंकि हर चीज़ आप you know manually try नहीं कर सकते हैं, specially in case of chemistry and physics. Obviously काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट्स आपको करने पड़ते हैं जो कि आप online classes में नहीं कर पाते हैं, आपको उसके लिए पर्टिकुलर लैब में ही जाना पड़ता है। तो इस केस में ऑनलाइन एजुकेशन वालों को थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। वहीं जहाँ पर मैं ऑफलाइन एजुकेशन की बात करूँ या फिर फेस टू फेस क्लासेस की बात करूँ, वहाँ पर वो सारे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। सेम चीज़ जाती है मेडिकल स्टूडेंट्स को भी क्योंकि उनको काफ़ी सारी चीज़ें प्रैक्टिकली ट्राई करनी पड़ती हैं तभी वो एक डॉक्टर बन पाते हैं। सो प्रैक्टिकल नॉलेज के मामले में डेफिनेटली offline classes या फिर मैं कहूँ face to face classes are winning. Okay, now उसके अलावा भी काफ़ी सारे ऐसे factors हैं जिसके बेसिस पर आप डिसाइड कर सकते हैं कि online class better रहने वाले हैं या फिर offline class. उसमें से एक बहुत बड़ा फैक्टर है अबाउट स्क्रीन टाइम। जी हाँ, स्क्रीन टाइम मतलब जितनी देर के लिए आप स्क्रीन यूज़ करते हैं, स्क्रीन चाहे किसी भी चीज़ की हो सकती है, आपके फ़ोन की, आपके लैपटॉप की, आपके, आपके आईपैड की, इवन टीवी की भी। ओके, तो स्क्रीन टाइम का इशू बहुत बड़ा हो चुका है क्योंकि हमारे जो यंग जनरेशन है बहुत ज़्यादा आजकल सोशल मीडिया यूज़ कर रही है, बहुत सारे ऐप्स यूज़ करते रहते हैं हम। तो अगर हम online classes लेते हैं ना तो हमें ऑब्वियसली किसी डिवाइस में वो क्लास लेनी पड़ती है, वो लैपटॉप भी हो सकता है, वो फ़ोन भी हो सकता है। तो जब हम क्लासेस लेते हैं तो क्लास लेने से पहले या फिर क्लास लेने के बाद हम चाहते ना चाहते हुए भी हम अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स को यूज़ करने लग जाते हैं या फिर ऐसे गेमिंग ऐप्स को यूज़ करने लग जाते हैं या फिर किसी भी ऐसी चीज़ को यूज़ करने लग जाते हैं अपने डिवाइस पर जिसकी ज़रूरत नहीं, जो कि हमारा फालतू का स्क्रीन टाइम बढ़ाता जा रहा है और उसकी वजह से हमारा काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है, जो कि हमें बाद में रियलाइज़ होता है जाकर। जब हम यूज़ कर रहे होते हैं तब हमको नहीं पता होता, बट बाद में रियलाइज़ होता है और उसकी वजह से बहुत ज़्यादा गिल्टी भी फील होता है। तो स्क्रीन टाइम का इशू online classes के इसमें बहुत ज़्यादा आता है। वहीं ऑफलाइन में क्योंकि आपको पता है कि टीचर आपके सामने वो पढ़ा रहा है तो आप उस टाइम पे फ़ोन तो यूज़ नहीं करेंगे, करेंगे भी तो थोड़े कुछ मिनट के लिए, तो वो मैनेज हो जाता है, उसमें इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है। लेकिन online classes के केस में स्क्रीन टाइम को बहुत बड़ा इशू रहता है। देन यहाँ पर स्क्रीन टाइम के लिए आई थिंक offline classes को thumbs up and online classes को thumbs down. Now the next factor is about self discipline. So क्योंकि online classes में हमें बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है कि हम कभी भी कहीं भी क्लासेस देख सकते हैं, हम अपने अकॉर्डिंग चलते हैं, हम एक प्रॉपर शेड्यूल नहीं बनाते हैं कि इस शेड्यूल में हमें यही काम करना है, हम अपने मन मर्जी, हम अपने कंफर्ट जोन में रहकर ही चीज़ों को करते हैं। तो इस केस में ना स्टूडेंट जो हैं वो उनके अंदर डिसिप्लिन नहीं आ पाता है, तो सेल्फ डिसिप्लिन की कमी हो जाती है in case of online classes. वहीं क्योंकि ऑफलाइन क्लास में एक फिक्स टाइम शेड्यूल है कि आपको इस टाइम पर सेंटर पर पहुंचना है, क्लास लेनी पड़ेगी, अदरवाइज आपकी क्लास मिस हो गई तो फिर आप फिर से उसको नहीं पढ़ पाएंगे, तो वो प्रॉब्लम होती है। तो students are discipline in that case. So self discipline के मामले में डेफिनेटली offline classes वालों को बहुत ज़्यादा फायदा रहता है। Now the next factor is very important. I think मुझे ऐसा लगता है कि ये फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, बट काफ़ी सारे लोग इसको मिस कर देते हैं। That is about extra curricular activities which needs your physical presence. देखिए, अगर हम चाहते हैं कि हमारे अंदर कम्युनिकेशन स्किल्स डेवलप हो, इंटरपर्सनल स्किल्स डेवलप हो, लीडरशिप स्किल्स डेवलप हो, उसके लिए हमें अपनी पढ़ाई से हटकर भी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करना पड़ता है। और ये देखा गया है कि जितने ज़्यादा लोग एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं उनका कॉन्फिडेंस उतना ही ज़्यादा बढ़ता है, साथ में उनकी पर्सनल डेवलपमेंट भी होती है, उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स भी इंप्रूव होती हैं। काफ़ी सारी ऐसी क्वालिटीज़ आती हैं जो कि तभी आएंगी अगर आप फिजिकली उन चीज़ों में इन्वॉल्व होंगे। ओके, ऑनलाइन बैठकर आप बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि आपको खुद से करनी पड़ेंगी, फिजिकली उन चीज़ों को करना पड़ेगा तभी आप वो चीज़ें सीख पाएंगे। इसके लिए definitely I think online classes are not a good option. Offline classes को यहाँ पर बहुत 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 बड़ा थम्स अप जाता है। और एक जो नेक्स्ट फैक्टर है ना यहाँ पर, आई थिंक ये मैं कहूँगी थोड़ा सा I would say कि कुछ लोगों के फेवर में भी जा सकता है, कुछ लोगों के अगेंस्ट भी जा सकता है। And this is about teacher student interaction. जी हाँ, तो यूजुअली क्या होता है ना कि online classes के केस में इतना ज़्यादा इंटरेक्शन नहीं हो पाती है, लेकिन ऐसा देखा गया है कि काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स भी होते हैं जो कि अगर फेस टू फेस क्लास में जाएंगे ना, इन केस उनको कोई डाउट आता है तो वो पूछ नहीं पाएंगे, क्योंकि उनको पता है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स उनको वहाँ पर देख रहे हैं। तो वो online class के केस में ना काफ़ी ज़्यादा एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, वो अपने डाउट भी पूछते हैं, है ना। वहीं काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो कि लेट बैक हो जाते हैं online class में कि चलो कोई नहीं डाउट आ रहा है तो छोड़ दो। तो हर तरीके के स्टूडेंट्स होता है। तो कुछ स्टूडेंट्स के लिए online class better रहने वाली है क्योंकि वो ऑफलाइन क्लास में या फिर फेस टू फेस क्लास में इतना ज़्यादा एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उनको you know I think कुछ लोग होते हैं इंट्रोवर्ट टाइप जो कि नहीं दिखाना चाहते हैं कि हाँ मुझे ये डाउट आ रहा है या फिर मैं ये हूँ, या फिर वो थोड़े लेस पार्टिसिपेटिव होते हैं अगर पीपल उनके अराउंड होते हैं तो उनके लिए डेफिनेटली online classes कभी-कभी वर्क कर जाती हैं। वहीं काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कि अगर online class लेते हैं तो वो डाउट नहीं पूछ पाते, उनको लगता है कि टाइम वेस्ट होने वाला है, चलो ऑफलाइन में ही पूछ लेता अगर होती तो। तो ये जो चीज़ है ना टीचर स्टूडेंट इंटरेक्शन, ये आपके अगेंस्ट में भी जा सकती है, आपके फेवर में भी जा सकती है, in both the cases. So yes, these are all the factors on the basis of which you can decide that you know whether you should go for online classes or offline classes. Now कैसे आप डिसाइड कर सकते हैं, तो आपको हर फैक्टर देखना है और देखना है कि कौन सा फैक्टर आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको देखनी है इंपॉर्टेंस हर फैक्टर की। फॉर एग्जांपल, आ, कुछ लोगों के लिए कॉस्ट बहुत बड़ा फैक्टर हो सकता है, उनके पास इतना बजट नहीं है कि वो you know high fees भरे, उनके लिए डेफिनेटली कॉस्ट वाला फैक्टर क्योंकि इंपॉर्टेंट है तो वो जाएंगे online classes की तरफ, क्योंकि online classes आर अफोर्डेबल। वही काफ़ी सारे ऐसे लोग हो सकते हैं जो अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स पर वर्क करना चाहते हैं, जो कि अपने अंदर इंटरपर्सनल स्किल्स को डेवलप करना चाहते हैं। उनके लिए बाकी फैक्टर इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये फैक्टर इंपॉर्टेंट है, उनके लिए offline classes बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली हैं। Now there are lot of students जो कि फ्लेक्सिबल लर्निंग को एंजॉय करना चाहते हैं, मतलब वो अपने अकॉर्डिंग, अपने टाइम जोन के अकॉर्डिंग, अपने कंफर्ट लेवल के हिसाब से क्लासेस लेना चाहते हैं, ज़्यादा ट्रैवलिंग में अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते हैं, देन उनके लिए online classes are going to be best. But वहीं काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जो कि जिनको ये लगता है that they are very distracted and online class में उनका फोकस ही नहीं बन पा रहा है और online class उनकी, अ, उनको ऐसा लग रहा है कि पैसे वेस्ट होने वाली चीज़ है, देन उनके लिए ऑब्वियसली, ऑब्वियसली ऑफलाइन या फिर आपका ये face to face classes work करने वाली हैं। तो इट डिपेंड्स ऑन यू कि कौन सा फैक्टर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उसके हिसाब से आप देखिए कि आप किस, अ, क्लासेस की तरफ जाना चाहते हैं। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों के ही एडवांटेजेस भी हैं, डिसएडवांटेजेस भी हैं। बट यहाँ पर मैं एक और बात बता दूँ, इट्स नॉट इंपॉर्टेंट कि आपको कंप्लीटली ऑनलाइन एजुकेशन हासिल करनी है या फिर कंप्लीटली ऑफलाइन एजुकेशन हासिल करनी है, नहीं, you can also avail combo of both. Yes, you can get best of both the worlds. How? कुछ सब्जेक्ट्स के लिए आप online class की तरफ जा सकते हैं, वहीं कुछ सब्जेक्ट्स के लिए आप offline classes की तरफ भी जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल, जब मैं सीए करी थी उस वक्त offline classes ज़्यादा पॉपुलर थी, online classes होती थी बट बहुत कम होती थी। तो हम स्टूडेंट्स क्या करते थे, फॉर एग्जाम्पल हमें चार, अ, हाँ, चार सब्जेक्ट की कोचिंग लेनी है ना, तो हम, आ, तीन सब्जेक्ट के लिए ऑफलाइन या फिर फेस टू फेस क्लास लेते थे और एक सब्जेक्ट के लिए हम online class लेते थे, ठीक है। आ, वहीं काफ़ी सारे ऐसे, आ, सब्जेक्ट्स आपके लिए हो सकते हैं जहाँ पर आपको लगता है कि ये सब्जेक्ट ना मुझे बहुत सीरियसली करना है, मैं इसमें थोड़ा सा वीक हूँ, मैं जब क्लास में बैठूंगा ना फेस टू फेस क्लास में तभी मेरा फोकस बन पाएगा। उस केस में आपको डेफिनेटली ऑफलाइन की तरफ ही जाना पड़ेगा। कुछ ऐसे सब्जेक्ट भी हो सकते हैं जिसमें आपको समझ सब कुछ आ रहा है खुद से, आप सिर्फ थोड़ी सी गाइडेंस के लिए online class ले सकते हैं घर के कंफर्ट पर, आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना उस सब्जेक्ट पर, आप घर पर रहकर उसको थोड़ा सा गाइडेंस से आप खुद से तैयार कर सकते हैं, देन डेफिनेटली आपके लिए online क्लास वर्क करने वाले हैं। तो इस तरीके से आप कॉम्बिनेशन बना सकते हैं ऑनलाइन एंड offline classes का। आ, कोई भी हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको सिर्फ ऑनलाइन ही करनी है, आपको सिर्फ ऑफलाइन ही करनी है, नहीं, आप कॉम्बिनेशन की तरफ भी जा सकते हैं, जो भी आपको बेस्ट सूट करता है आप उसकी तरफ जा सकते हैं। So yes guys, this is all about this video. I hope आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। लगती है देन गाइज प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। चाहे तो आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ। काफ़ी ज़्यादा इस वीडियो की डिमांड आ रही थी, उसके बाद ही मैंने ये वीडियो बनाई है। काफ़ी सारे ऐसे फैक्टर्स मैंने आपके, आ, आपको बताए हैं जिसके बेसिस पर आप डिसाइड कर सकते हैं, एक बहुत ही वाइज डिसीजन ले सकते हैं। एंड आई होप कि आज की मेरी वीडियो आपके लिए उस डिसीजन को लेने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। जी गाइस, तो चलिए आ, मैं आती रहूँगी इन्हीं तरीके की अच्छी अच्छी वीडियोस के साथ। बट हाँ, अगर आप चाहें तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं एंड मेरा दूसरा चैनल भी है Azfarnama, जो कि व्लॉग्स वगैरह के लिए या फिर डिफरेंट इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मैंने रखा है, उसको भी आप ज़रूर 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 जाकर सब्सक्राइब कीजिए। उस चैनल पर भी मुझे आपके बहुत ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है। So yes, do subscribe to Azfarnama as well. And yes, with this, I will meet you in my next video. Till then, bye bye and Allah Hafiz.